हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की गणित की प्रश्नावली 13.2। प्यारे बच्चों, आपने प्रश्नावली 13.1 का वीडियो जरूर देखा होगा, अगर नहीं देखा तो वो वीडियो जाके आप जरूर देखिए। फिर आज आज हम बात करेंगे प्रश्नावली 13.2 की। शुरू से लेकर सभी अंत, अंत तक के सभी सवालों को हम इसी वीडियो में अध्ययन करने वाले हैं। प्यारे बच्चों, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल आपको दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, क्या करा कि एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु का आकार का है। जैसा कि मैंने पहले से भी चित्र बना के रखा है प्यारे बच्चों कि ये कोई ठोस है परंतु एक अर्धगोला है, अर्धगोला पे एक शंकु खड़ा है, यानी इस नुमा आप कह सकते हैं कि ये अर्धगोला हो गया और इस पे ये कोई शंकु खड़ा हो गया, ये बोल रहा है। आगे कर रहा है प्यारे बच्चों, जिसकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर, मतलब प्यारे बच्चों अर्धगोले की जो त्रिज्या है ना वो एक सेंटीमीटर है। और जो आगे एक लाइन और बोला है कि शंकु की भी त्रिज्या अर्धगोले की त्रिज्या के बराबर है, मतलब कहने का मतलब है कि शंकु और अर्धगोले दोनों की त्रिज्या सेम टू सेम है। तो आगे कह रहा है प्यारे बच्चों कि ठोस का आयतन ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार ठोस का आयतन ज्ञात करना बिल्कुल हम ज्ञात कर लेंगे, बिल्कुल आसान सा फंडा है, बहुत आसान सा तरीका है, ध्यान से देखिए। सबसे पहले अगर हम बात कर ले शंकु की त्रिज्या, तो शंकु की त्रिज्या भी दी गई है, शंकु की त्रिज्या आपको दिया गया है वो कितना है, एक सेंटीमीटर, और यही अर्धगोले की भी त्रिज्या है। अर्धगोले की त्रिज्या, क्या अर्धगोले की त्रिज्या जो है वो भी आपकी एक सेंटीमीटर दिया है प्यारे बच्चों। अब क्या करा, पूरे ठोस का आयतन, तो भाई ठोस का आयतन तो हम निकाल लेंगे। ठोस का आयतन निकालने के लिए हमको दो चीजों पे ध्यान देना है। सबसे पहले शंकु का आयतन प्लस अर्धगोले का आयतन, क्यों? क्योंकि ये ठोस दो भागों से बना है, एक शंकु एक अर्धगोला, तो भाई दोनों के आयतन को जोड़ देते हैं। तो लिख देंगे शंक्वाकार, क्या शंक्वाकार भाग का आयतन, शंक्वाकार भाग का आयतन, और प्लस क्या हो जाएगा, प्लस अर्धगोले का आयतन हो जाएगा। किसका हो जाएगा, अर्धगोले का आयतन। बात समझिए, किसका फॉर्मूला होगा, अर्धगोले का आयतन। चलिए अब शंक्वाकार भाग का फॉर्म आयतन क्या होता है, मैंने क्या कहा प्यारे बच्चों कि आपसे पूछ रहा है ठोस का आयतन बताइए। तो ठोस का आयतन भाई इस ठोस में दो लोग आए हैं, एक शंकु आया है एक अर्धगोला आया, तो शंक्वाकार भाग का आयतन बटे क्या हो जाएगा, अर्धगोले का आयतन हो गए। ठीक, अब जो शंक्वाकार भाग का आयतन होता है उसका फार्मूला होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक, प्लस अर्धगोले का, तो अर्धगोले का क्या हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा, अर्धगोले का होता है, गोले का होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, परंतु अर्धगोले की बात आई तो एक बटे दो का क्या कर दिए, गुणा कर दिए, दो एक के दो, दो दूनी क्या हो गए चार, तो आ गए यहाँ एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, वहां आ गया दो बटे तीन पाई आर क्यूब। वैल्यू रख देते हैं सबकी, पाई नहीं हटाना है क्योंकि पाई के पदों में उत्तर लाना है। आर, आर की वैल्यू एक है, एक का वर्ग कर देंगे, ऊंचाई भी एक है, यहाँ दो बटे तीन आर की वैल्यू एक है। चलिए एक का चाहे क्यूब करो चाहे सौ करो कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ मिला जुला कोई आपको पाई बटे तीन मिलेगा, यहाँ दो पाई बटे तीन मिलेगा। ध्यान से देखिए, हर बराबर है तो अंश जुड़ जाएगा, दो पाई और एक पाई मिलके कितने हो जाएंगे, तीन पाई बटे तीन, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा तो पाई सेमी क्यूब आ जाएगा। इस प्रकार आपका जो ठोस का आयतन आएगा वो पाई के पदों में मिल जाएगा, मतलब पाई सेमी क्यूब आएगा। इस प्रकार आपका पहला नंबर कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए। अब हम बात करने वाले प्रश्न नंबर दो की। प्यारे बच्चों, अब स्क्रीन पे आपको प्रश्न नंबर दो दिखाई पड़ रहा होगा। क्या करा है, एक इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रचेल से एक पतली एल्युमिनियम की सीट का प्रयोग करते हुए एक मॉडल बनाने के लिए कहा गया। मतलब इंजीनियरिंग विभाग के कुछ छात्र थे प्यारे बच्चों, उनको एल्युमिनियम का सीट का प्रयोग करके एक रचेल बनाना था। ध्यान से समझिएगा, करा ऐसे बना, बनाने के लिए कहा गया जो एक बेलन के आकार का हो, जो एक बेलन के आकार का हो और उसके दोनों सिरे पर, दोनों सिरे पर शंकु जुड़ा हो, जैसा कि आपको चित्र में दिखाई पड़ा। इस मॉडल का व्यास तीन सेंटीमीटर है, यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों यहां से लेके यहां तक की व्यास जो है तीन सेंटीमीटर है, यानी हम कह सकते हैं कि शंकु का व्यास, शंकु का व्यास चाहे बे, बेलन का व्यास कहें, एक ही हुआ तीन सेंटीमीटर। प्यारे बच्चों, अगर शंकु की त्रिज्या की जरूरत पड़ेगी तो अब हम आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि जो शंकु की त्रिज्या होगी वो तीन का आधा यानी तीन बटे दो सेंटीमीटर होगा। आगे ध्यान से आगे करा, इसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर है। प्यारे बच्चों, पूरे मॉडल की लंबाई 12 सेंटीमीटर है और प्रत्येक शंकु की ऊंचाई 2 सेंटीमीटर, मतलब जो है यहां से लेके यहां तक की ऊंचाई 2 सेंटीमीटर, जो मैंने यहां लिख के दिखाया है। प्रत्येक शंकु की ऊंचाई क्या है, 2 सेंटीमीटर है। यानी कहने का मतलब है कि आपको शंकु की ऊंचाई भी दी गई है, शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर दिया गया। आगे कह रहा कि पूरे ठोस का आयतन ज्ञात करना है, पूरे ठोस का आयतन ज्ञात करना। तो प्यारे बच्चों पहले बताओ शंकु की ऊंचाई हो गई, शंकु की त्रिज्या हो गई, अगर मुझे बेलन की ऊंचाई चाहिए तो इतना ही तो है बेलन, तो दो सेंटीमीटर इधर दो सेंटीमीटर उधर, दोनों दो दो चार, मतलब बारह सेंटीमीटर में से चार सेंटीमीटर कम कर दें तो भैया बारह माइनस चार बराबर आठ सेंटीमीटर, मतलब जो होगी बेलन का जो ऊंचाई होगा वो आठ सेंटीमीटर। तो प्यारे बच्चों पूरे ठोस का जो संपूर्ण आयतन है वो बेलन का आयतन प्लस दो गुणे शंकु का आयतन होगा। चलिए अब ध्यान से देखिए, बेलन के आयतन का व्यंजक कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। यहां दो गुणे शंकु का होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। ध्यान से देखिए, अब सबकी वैल्यू रखते हैं, पाई को छोड़कर पाई को बाद में रख लेंगे। आर, आर की वैल्यू कितनी है, तीन बटे दो का स्क्वायर है, और एच कितना है, आठ है, प्लस दो गुणे एक बटे तीन, पाई नहीं रखेंगे। आर, आर का मान यहाँ तीन बटे दो होगा और इस एच, एच कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, दो हो जाएगा, क्योंकि शंकु की ऊंचाई दो है। ठीक, ध्यान से देखिए, यहाँ पाई आ जाएगा, तीन त्रिका नौ और दो दूनी कितनी हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहाँ आठ आएगा, चार एक के चार, चार दूनी आठ हो जाएगा, दो गुणे एक बटे तीन गुणे पाई, तीन त्रिका नौ और दो दूनी कितना, चार, ये दो, ध्यान से देखिए दो दूनी चार, ये कट जाएगा पूरा। ठीक, तीन एक के तीन, तीन त्रिका नौ हो जाएंगे। ठीक, तो यहाँ नौ दूनी अट्ठारह पाई बचेगा प्यारे बच्चों, वहां तीन पाई बचा है केवल, अट्ठारह तीन इक्कीस, इक्कीस पाई आ जाएगा। अब चाहो पाई का मान रख दो, इक्कीस गुणे पाई, पाई का मान बाईस बटे सात, सात त्रिक इक्कीस, बाईस तीन या छाछठ, तो पूरे ठोस का आयतन, आयतन होगा छाछठ सेमी क्यूब। इस प्रकार आप पूरे ठोस का संपूर्ण आयतन निकाल सकते हैं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर हम बात करेंगे प्रश्न नंबर तीन की। तो गाइज थर्ड नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या करा है, संलग्न चित्र में एक गुलाब जामुन में उसके आयतन का लगभग 30 परसेंट चाशनी भरा हुआ है। मतलब प्यारे बच्चों एक गुलाब जामुन में 30 परसेंट चाशनी है। आगे करा है 45 गुलाब जामुनों में लगभग कितना चाशनी होगा यदि प्रत्येक गुलाब जामुन एक बेलन के आकार का हो, प्रत्येक गुलाब जामुन एक बेलन के आकार का हो तथा उसके दोनों सिरे अर्धगोले आकार का हो और इसकी लंबाई पांच सेंटीमीटर, इसकी पूरे पूरे का गुलाब जामुन की लंबाई 5 सेंटीमीटर और व्यास 28 सेंटीमीटर दिया है। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले ध्यान से समझना कि ये जो एक गुलाब जामुन है उसमें दो चीजें आई हैं, एक बेलन आया है और दो ठो अर्धगोला आया है। तो पूरे पहले गुलाब जामुन का आयतन निकालेंगे, उस गुलाब जामुन में से पहले फिर उसके बाद 30% चाशनी है उसका आयतन निकाल लेंगे। प्यारे बच्चों कितने गुलाब जामुन है, 45 गुलाब जामुन है। तो पहले जो जो चीजें दिया गया है वो चीजें हम लिख देते हैं, ठीक। तो जैसे दिया क्या है, गुलाब जामुन में, गुलाब जामुन में, गुलाब जामुन में चाशनी की मात्रा, किसकी मात्रा प्यारे बच्चों, चाशनी की मात्रा 30% है। कितना है, 30% है, ठीक। चाशनी की मात्रा 30% है। गुलाब जामुन की संख्या कितनी है भाई, गुलाब जामुनों की संख्या, गुलाब जामुनों की जो संख्या है वो कितनी है, 45 है, ठीक। गुलाब जामुन का व्यास 28 है, सही 2.8 है। तो गुलाब जामुन का जो व्यास है वो 2.8 है। अगर त्रिज्या चाहिए इसकी तो भाई इसका आधा हो जाएगा, 2.8 बटे दो कैंसिल कर देंगे तो 1.4 आ जाएगा, ये त्रिज्या आ जाएगी, ठीक। अब अगर मुझे जो बेलनकार भाग है, बेलनकार भाग की लंबाई निकालना है तो बेलन की लंबाई या बेलनकार भाग की लंबाई, क्यों भाग की लंबाई निकालनी पड़ेगी, क्योंकि भैया आयतन निकालने के लिए ऊंचाई की जरूरत पड़ेगी, ऊंचाई यहाँ लंबाई में है, ठीक। तो कितना होगा सोचो, पूरा कितना था, 5 था भाई, 1.4 इधर से 1.4 इधर से कट गए, तो भैया 5 माइनस एक दशमलव चार प्लस एक दशमलव चार कितना आ जाएगा, 5 माइनस एक दशमलव चार, एक दशमलव चार प्लस कर देंगे प्यारे बच्चों तो 2.8 हो जाएगा, घटा देंगे तो 2.2 आ जाएगा, 2.2 सेंटीमीटर। यानी यहां से लेके यहां तक की बेलन की लंबाई 2.2 सेंटीमीटर। इतनी सारी चीजें आपको दिया गया है। अब हम सबसे पहले निकालेंगे पूरे टोटल, यानी कहने का मतलब है 45 गुलाब जामुनों का आयतन, 45 गुलाब जामुनों का आयतन, ध्यान से देखिए, 45 गुलाब जामुनों का आयतन, तो जिसमें से 45 गुलाब जामुन में से एक गुलाब जामुन का आयतन अगर निकालना है प्यारे बच्चों तो 45 गुणे, अब एक गुलाब जामुन में एक अर्ध, एक गुलाब जामुन में एक बेलन आ रहा है, दो ठो अर्धगोला आ रहा है ना, तो लिखेंगे 45 गुणे बेलनकार भाग का आयतन, ऐसे लिखना हो तो थोड़ा सा और आसान शब्द बनाते हैं हम लोग इनको, तो लिखेंगे 45 गुणे गुलाब जामुन, क्या? गुलाब जामुन के बेलनकार भाग का आयतन, किसके? जो बेलनकार है यहां से लेके यहां तक, बेलनकार भाग का आयतन, बेलनकार भाग का आयतन हो जाएगा। और प्लस क्या होगा प्यारे बच्चों? प्लस होगा दो अर्धगोले का आयतन, क्या? दो गुणे गुलाब जामुन के अर्धगोले भाग का आयतन, दो गुणे अर्धगोले भाग का आयतन। तो समझना, ये देखिए दो गुणे अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन। चलिए केवल फार्मूला रखते हैं और हल करते हैं। तो आ जाएगा ऊपर 45 गुणे गुलाब जामुन के बेलनकार भाग का आयतन का फार्मूला होता है भाई pi r square h plus दो गुणे अर्धगोले का होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब, ये अर्धगोले का होता है। ध्यान से देखिए, अब हम करते क्या है, ये 45 कर दिए, पाई का मान बाईस बटे सात आर, आर कितना है प्यारे बच्चों एक दशमलव चार है, तो एक दशमलव चार का होल स्क्वायर गुणे H, capital H, capital H यानी बेलनकार भाग की लंबाई कितनी है दो दशमलव दो प्लस दो दूनी चार, देखिए दो दूनी चार ये कट जाएगा तो केवल पाई आर क्यूब बचेगा। पाई का मान बाईस बटे सात आर, आर कितना है प्यारे बच्चों एक दशमलव चार है। इसका हम क्या करते हैं क्यूब कर देंगे, इसका क्या कर देंगे क्यूब कर देंगे। तो ध्यान से देखिए, अब आपके कुछ चीजें कैंसिल हो सकते हैं, जैसे सात एक के सात, सात दूनी चौदह, तो जीरो दशमलव दो आ जाएगा यहाँ पर, ठीक। ऐसे इसको हम कैंसिल कर दें तो जीरो दशमलव दो आ जाएगा। तो अब आएगा आपका पैंतालीस गुणे बाईस गुणे जीरो दशमलव दो का क्यूब, यहाँ स्क्वायर है ना तो यहाँ क्यूब नहीं होगा, स्क्वायर गुणे दो दशमलव दो प्लस यहाँ बाईस गुणे जीरो दशमलव दो का क्या कर देंगे क्यूब। अब हम इनको हल करते हैं प्यारे बच्चों। तो जब आप इन सबको हल करोगे ना, तो हल करने के बाद टोटल आपको मिलेगा कितना मिल जाएगा प्यारे बच्चों जानते हैं, टोटल आपको मिलेगा ग्यारह सौ सत्ताईस, कितना मिलेगा ग्यारह सौ सत्ताईस दशमलव दो नौ पांच सेमी क्यूब। यानी आप इन सबको हल करोगे तो प्यारे बच्चों इन सबको हल करने के बाद आपको इतना आएगा, यानी 45 गुलाब जामुन का आयतन इतना होगा। अब मुझे इसमें चाशनी का आयतन बताना है, तो लिखेंगे 45 गुलाब जामुन में, गुलाब जामुन में चाशनी का आयतन, किसका आयतन, चाशनी का आयतन। तो प्यारे बच्चों जो चाशनी का आयतन का फार्मूला होगा, कितना चाशनी है प्यारे बच्चों तीस परसेंट, तो पूरे आयतन का तीस परसेंट, ग्यारह सौ सत्ताईस दशमलव दो नौ पांच गुणे तीस बटे क्या कर देंगे सौ। यही करना है प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि अगर हम इनका तीस से गुणा करके सौ से क्या कर दे डिवाइड कर दें, तो पूरा मिला जुला के आपको कितना आंसर प्राप्त होगा तीन सौ अड़तीस, कितना आएगा तीन सौ अड़तीस दशमलव एक आठ आठ पाँच, लगभग हम कह सकते हैं तीन सौ अड़तीस सेमी क्यूब आएगा चाशनी का आयतन। इस प्रकार प्यारे बच्चों हम चाशनी के आयतन को फाइंड आउट कर सकते हैं। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, इसको आप कैलकुलेट जरूर कीजिएगा। थोड़ा सा कैलकुलेट हम लोगों ने इसलिए नहीं किया कि आपको यहाँ पर क्या कैलकुलेटर की जरूरत पड़ती, तो हमने कैलकुलेट नहीं किया। आप थोड़ा सा कैलकुलेट करके आप हल करेंगे तो आपको ये मिलेगा। अब इसमें 30% तो चाशनी है, तो पूरे गुलाब जामुन का आयतन आपने निकाला भाई, 30% उसमें चाशनी, चाशनी का मतलब जो सीरा होता है उसे हम कहते हैं, तो वो 30% हम निकाल देंगे तो तीस बटे सौ कर देंगे तो भाई आराम से वो हल हो जाएगा। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट होता है। आप इनका एक स्क्रीनशॉट लीजिए प्यारे बच्चों। और ये सब सभी सवाल इन सब चैप्टर के जो सवाल हैं इंपॉर्टेंट है, बच्चे केवल फार्मूले में गलती कर देते हैं, आपको फार्मूला याद रखना है, बस इस बात को ध्यान दीजिएगा। चलिए अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर चार की। चलिए प्यारे बच्चों, चौथा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है, संलग्न चित्र में एक कलमदान घनाभ के आकार का है, जो इस नुमा है प्यारे बच्चों, ये कलमदान एक घनाभ के आकार का है। कलमदान का मतलब होता है प्यारे बच्चों जिसमें कलमें रखी जाती है, जैसा कि आपकी आकृति में दिखाई पड़ रहा होगा, जिसमें कलम रखने के लिए चार शंक्वाकार गड्ढे बनाए गए हैं। चार शंक्वाकार, एक गड्ढे, दो गड्ढे, तीन गड्ढे, तो भाई ये शंक्वानुमा मतलब प्यारे बच्चों इसके गड्ढे की आकार इस प्रकार है, ठीक। चार शंक्वाकार गड्ढे बनाए गए हैं, इसी कलमदान में चार ठो शंक्वाकार गड्ढे बनाए गए हैं। आगे का रहा है घनाभ, घनाभ की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी गई है, प्रत्येक गड्ढे की त्रिज्या जीरो दशमलव पांच और गहराई यानी ऊंचाई एक दशमलव चार दिया, तो पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन। प्यारे बच्चों बहुत ही बढ़िया सा सवाल है, आइए ध्यान से देखते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या क्या डेटाएं दी गई हैं, घनाभ की बीमाएं दी गई हैं, घनाभ की बीमाएं, तो घनाभ की बीमाएं, ठीक। तो पहले बीमाएं, हम बीमाएं का मतलब होती है इनकी भुजाएं, तो कितना दी गई प्यारे बच्चों, पंद्रह सेंटीमीटर दिया है, पंद्रह सेमी, और गुणे कितना है तीन दशमलव दस सेमी, कितना है दस सेमी, और गुणे तीन दशमलव पांच सेमी, ठीक। ये घनाभ की बीमा है आपके पास। फिर जो शंक्वाकार गड्ढा था, शंक्वाकार जो गड्ढा है, शंक्वाकार गड्ढा, ठीक प्यारे बच्चों, शंक्वाकार जो गड्ढा है, ध्यान से देखिए, शंक्वाकार गड्ढे की त्रिज्या, जो त्रिज्या है वो आपके प्रश्न में दिया है, कितना दिया, जीरो दशमलव पांच सेमी, ठीक। आगे क्या कह रहा है भाई, गहराई यानी इसकी ऊंचाई, शंक्वाकार भाग की ऊंचाई, शंक्वाकार की ऊंचाई, तो शंक्वाकार की जो ऊंचाई है वो h equal to दिया है एक दशमलव चार सेंटीमीटर। आगे करा पूरे कमलदान, कलमदान में लकड़ी का आयतन। प्यारे बच्चों पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन, तो ध्यान से देखना, ये जो घनाभ आकार की है, इस घनाभ में से चार ठो शंक्वाकार गड्ढे काट कर निकाल दिए गए हैं प्यारे बच्चों। तो भाई घनाभ के आयतन में से ये चार गड्ढे का आयतन घटा दीजिए तो पूरे कलमदान का आयतन आ जाएगा। बस तो लिखेंगे कलमदान का आयतन क्या प्यारे बच्चों, कलमदान का आयतन बराबर व्यंजक क्या तैयार होगा प्यारे बच्चों, फार्मूला क्या बनेगा, घनाभ का आयतन, किसका आयतन, घनाभ का आयतन माइनस क्या होगा, माइनस होगा चार शंक्वाकार भाग का आयतन, चार शंक्वाकार कार भाग का आयतन। चलिए ध्यान से देखिएगा, अब हम व्यंजक रख देते हैं इन लोगों का, क्या हो जाएगा, घनाभ का आयतन होता है एल बी एच और चार शंक्वा भाग का होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. क्या वैल्यू रखते हैं, एल बी एच की वैल्यू यहाँ है पंद्रह गुणे दस गुणे तीन दशमलव पाँच, पॉइंट कटाएंगे तो बटे दस, दस से कैंसिल होगा, माइनस चार गुणे एक बटे तीन, ठीक, पाई, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है। आर, आर कितना है प्यारे बच्चों, आर देखिए यहाँ दी गई कितना, जीरो दशमलव पाँच, तो दो बार गुणा करेंगे क्योंकि स्क्वायर है। एच ऊंचाई भी दी है एक दशमलव चार, देखिए इनको कटा सकते हैं तो सात दूनी चौदह यानी जीरो दशमलव दो आ जाएगा। ठीक, कुछ और चीजें कैंसिल हो जाएंगी क्या, जैसे मैंने कहा ये पॉइंट कटाए तो बटे दस, ये पॉइंट कटाए तो बटे दस, और ये पॉइंट कटा दिए तो बटे दस। ठीक, अब क्या कर सकते हैं, बिल्कुल कुछ चीजें काट सकते हैं हम आराम से। पांच के पांच, पांच दूनी दस, ये दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा। ठीक, पांच के पांच, पांच दूनी दस, ये दो से ये दो दूनी चार हो जाएगा। ठीक, अगला दो एक के दो, दो पंचे क्या हो जाएगा दस, ये कट गए। अब आपके सामने कुछ भी नहीं ऐसा है जो कट सके, तो यहाँ जो बचा है पंद्रह गुणे पैंतीस, कितना पंद्रह गुणे पैंतीस इधर बचा है, माइनस बाईस ऊपर कितना है बाईस, ऊपर कुछ भी नहीं है प्यारे बच्चों, बल्कि यहाँ पांच त्याई पंद्रह, तो ये पंद्रह बचा है। ठीक, ध्यान से देखिए, अब हम इनका गुणा करते हैं तो पंद्रह पच्चे, ठीक, तो ध्यान से देखिएगा पंद्रह पच्चे कितना होता है पचहत्तर, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस और सात बावन हो जाएगा, तो भाई पाँच सौ पच्चीस कितना हो जाएगा, पाँच सौ पच्चीस माइनस यहाँ पंद्रह में, सॉरी बाईस में पंद्रह से डिवाइड कर देते हैं, थोड़ा सा कैलकुलेटर की मदद कर ले लें। तो आप इनको जब डिवाइड करोगे प्यारे बच्चों तो एक दशमलव चार छः सात आएगा, एक दशमलव चार छः सात। ठीक, और जब हम पाँच सौ पच्चीस में से इनको माइनस कर देंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सौ तीस, पांच सौ तीस दशमलव पांच तीन तीन सेमी क्यूब। इस प्रकार प्यारे बच्चों इस पूरे कलमदान का आयतन आ जाएगा। बहुत ही सरल सवाल होता है। क्या कर रहा था कि भाई कोई घनाभनुमा कलमदान है, उसमें चार ठो शंक्वाकार गड्ढे बनाए गए, तो पूरे घनाभ के आयतन में से चारों शंक्वाकार भाग का आयतन माइनस कर दो, आपके प्रश्न आ जाएंगे। ये रहा आपका चार नंबर, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात करेंगे पांचवें नंबर की। प्यारे बच्चों पांचवां सवाल आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है, एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, ये जैसे मैंने चित्र में दिखाया है। इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है और त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है। तो भाई ये आपको दो चीजें दी गई हैं मदद के लिए। शंकु की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है और शंकु की जो ऊंचाई है वो कितना है प्यारे बच्चों, आठ सेंटीमीटर। कितना है, आठ सेंटीमीटर। आगे कह रहा है, ठीक, आगे करा, जब इसी बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां, ये देखिए शीशे की कुछ गोलियां जिनकी जिनमें प्रत्येक की त्रिज्या जीरो दशमलव पांच सेमी, तो भाई गोली की त्रिज्या आपको दिया है, गोली की त्रिज्या है जीरो दशमलव पांच सेमी। आगे कह रहा है गोली है और डाली जाती है, ये गोली डाली जाती है जिससे पानी का एक चौथाई भाग बाहर आ जाता है। तो पानी का एक चौथाई भाग बाहर आ जाता है, मतलब मैंने कहा कि अगर इसमें सौ लीटर पानी पहले से था, अगर मैंने गोली डाली तो गोली डालने के बाद एक बटे चार भाग पानी बाहर आ जाएगा, मतलब सौ बटे चार मतलब पच्चीस लीटर पानी बचेगा। कितना, पच्चीस लीटर पानी बचेगा ना। तो पूछ रहा है कि बर्तन में कितनी गोली डाली गई, बर्तन में कितनी गोली डाली गई कि एक बटे चार भाग पानी बाहर आ गया। तो प्यारे बच्चों गोलियों की संख्या निकालनी है, तो गोलियों की संख्या निकालने के लिए सबसे पहले प्रोसेस समझो कि शंक्वाकार बर्तन में सौ लीटर पानी तो अपने अनुमान से माने थे ना, पहले पता तो करें कि पूरे शंक्वाकार बाल्टी में पानी का आयतन कितना है। पानी का आयतन निकाल लेते, फिर एक गोली का आयतन निकाल लेंगे, गोली के आयतन से भाग दे देंगे प्यारे बच्चों, गोलियों की संख्या मिल जाएगी। चलो अब इन सबको मिटा लेते हैं, ये तो आपने ऐसे केवल गेस किया था। तो क्या लिखेंगे, शंक्वाकार, शंक्वाकार में भरे पानी का आयतन, भरे पानी का आयतन का फार्मूला क्या होता है प्यारे बच्चों, शंकु के आयतन के बराबर होगा। भाई शंकु का आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। चलिए एक बटे तीन पाई की वैल्यू रख, मत रखिए, क्यों नहीं रखेंगे, क्योंकि भाग देना है तो दोनों में पाई आएगा तो कैंसिल हो जाएगा। भाई शंकु की त्रिज्या तो पांच है, पांच गुणे पांच, और ऊंचाई, ऊंचाई शंकु की ऊंचाई आठ दिया है आपके पास। चलिए पांच पचे पच्चीस, पच्चीस अट्ठे कितना हो जाएगा दो सौ, पच्चीस अट्ठे कितने हो जाएंगे प्यारे बच्चों दो सौ। ऐसा कुछ है क्या, ऐसा कुछ है क्या, ध्यान से देखिए एक बार पहले। ठीक, तो सही है आपका। तो पांच पचे पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ बटे तीन पाई सेमी क्यूब। मतलब कहने का मतलब है कि पूरे शंक्वाकार बर्तन में इतना पानी भरा हुआ है। ठीक, अब जैसे ही हम इसमें गोली डालते हैं तो एक बटे चौथाई भाग बाहर आ जाता है। तो गोलियों को डालने पर, गोलियों को, गोली को डालने पर, डालने पर, डालने पर निकले हुए पानी का आयतन, डालने पर निकले हुए जो पानी बाहर आया है प्यारे बच्चों उसका निकालेंगे ना, तो निकले हुए पानी का आयतन मतलब कितना पानी बाहर आया है वो हम निकाल रहे हैं। तो भैया पूरा कितना था दो सौ बटे तीन, कितना भाग बाहर आता है एक चौथाई ना, तो एक बटे चार हो जाएगा। भैया कैंसिल कर दो तो पचास आ जाएगा, तो पचास पाई बटे तीन आ जाएगा सेमी क्यूब। मतलब हम कह सकते हैं कि एक गोली डालने से इतना पानी बाहर आ जा रहा है। ठीक, तो गोलियों की संख्या बतानी है, तो गोलियों की संख्या क्या आ जाएगी, गोलियों की, पहले गोलियों की संख्या निकालने के लिए गोली का आयतन निकालना पड़ेगा प्यारे बच्चों। तो गोली का आयतन का फार्मूला होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। ठीक, तो चार बटे तीन पाई रखे रहो आर, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों जीरो दशमलव पांच, तो भाई जीरो दशमलव पांच का क्यूब कर देते हैं। ठीक, तो जीरो दशमलव पांच का क्यूब करके उसमें चार का गुणा करके कितना आ जाएगा जानते हैं आप, पूरा आपको मिलेगा पाई बटे छह। क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, पाई बटे छह सेमी क्यूब आ। चलिए अब आप सोच रहे होंगे सर जी पाई बटे छह कहां से आएगा, बिल्कुल ला के देखते हैं हम लोग, थोड़ा सा कैलकुलेटर की मदद ले लें। भाई जीरो दशमलव पांच का गुणा तीन बार करना है तो ए जीरो दशमलव एक दो पांच आएगा, चार बटे तीन पाई फिर कितना आ जाएगा जीरो दशमलव एक दो पांच, ये आ जाएंगे। ठीक, कटा दीजिए तीन एक के कितने, देखिए अब ध्यान से देखिए, पहले हम पॉइंट कटाते हैं, तो पॉइंट कटाएंगे तो बटे सौ आ जाएगा। ठीक, अब सौ नहीं एक आगे एक हजार आ जाएगा। ठीक, ध्यान से देखिए आगे तीन जीरो लगेगा। अब चार से कटाएंगे तो भाई चार दूनी आठ, आठ बचा दो, चार पंचे बीस, ना, चार दूनी आठ, चार पाँच ढाई सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, ढाई सौ, मतलब चार से डिवाइड करेंगे ढाई सौ आ गए। अब एक सौ पच्चीस के एक सौ पच्चीस दूना ढाई सौ, तीन दूनी छह, तो पाई बटे छह सेमी क्यूब आया कि नहीं? ये गोली का आयतन आया, किसका आया, गोली का आयतन। अब हमको क्या निकालना है, हमको तो निकालना है भैया गोलियों की संख्या। किसकी संख्या निकालनी है, गोलियों की संख्या निकालनी है। तो बिल्कुल हम आसान तरीके से निकालेंगे। चलिए थोड़ा सा जगह की कमी पड़ गई तो यहाँ हम निकाल लेते हैं। तो गोलियों की संख्या, गोलियों की संख्या का फॉर्मूला क्या होगा जानते हैं? एक गोली से विस्थापित पानी का आयतन, एक गोली के, या तो लिख दें गोली के द्वारा, गोली के द्वारा विस्थापित पानी का आयतन, मतलब निकले हुए पानी का आयतन, विस्थापित पानी का आयतन पूरे के बटे क्या हो जाएगा, एक गोली का आयतन, एक गोली का आयतन। ठीक, तो गोली के द्वारा विस्थापित पानी का आयतन कितना था भाई, पचास बटे पचास पाई बटे तीन गुणे एक गोली का आयतन, एक गोली का आयतन है चार बटे कितना, पाई बटे छह। चलिए पाई बटे कितना हो जाएगा छह, तो पाई से पाई कैंसिल और ये छह ऊपर पहुंच जाएंगे, तो पचास गुणे छह बटे तीन, तीन एक तीन, तीन दूनी छह, पचास दूनी सौ। मतलब प्यारे बच्चों गोलियों की जो संख्या थी ना वो सौ मिली है, मतलब सौ गोली हमने इसमें डाला था जिससे एक बटे चार भाग पानी क्या हो गए थे, बाहर आ गए थे। इस प्रकार आपका ये पांचवा नंबर प्रश्न कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर छह की। बच्चों छठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। ऊंचाई 220 सेंटीमीटर और आधार व्यास 24 सेंटीमीटर वाला एक बेलन जिस पर ऊंचाई 60 सेंटीमीटर और त्रिज्या 8 सेंटीमीटर का एक अन्य बेलन अध्यारोपित है। मतलब प्यारे बच्चों ऐसे कुछ इसका डायग्राम होगा, एक बेलन ऐसा है, इसी के ऊपर एक दूसरा बेलन भी क्या है, अध्यारोपित है। ठीक, दोनों की त्रिज्याएं और ऊंचाई अलग अलग है प्यारे बच्चों, इस बात को ध्यान देना। मैंने एक ही जैसा बना दिया है, परंतु एक की त्रिज्या कम होगी, एक की त्रिज्या ज्यादा हो सकती है, तो आपके प्रश्नानुसार है। ठीक, क्या करा भैया, मान लेते हैं आगे करा कि एक लोहे का स्तंभ बना है, इस स्तंभ का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। स्तंभ का क्या ज्ञात करना, द्रव्यमान ज्ञात करना, परंतु आगे करा कि यदि एक सेमी क्यूब लोहे का द्रव्यमान लगभग आठ ग्राम हो, मतलब यदि एक सेमी क्यूब आठ ग्राम के बराबर होगा, यदि लोहे का एक सेमी क्यूब आयतन आएगा तो आठ ग्राम के बराबर हो जाएगा, दो सेमी का क्यूब आएगा तो सोलह, तीन आएगा तो चौबीस, मतलब आप समझ रहे हैं। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले दो बेलन से बन के बना है, लोहे का जो स्तंभ है वो दो बेलन से मिलके बना है, तो पहले बेलन का आयतन और दूसरे बेलन का आयतन जोड़ देंगे तो हमारा मिल जाएगा। तो सबसे पहले पहले बेलन का आपको दिया है प्यारे बच्चों, तो मान लेते हैं पहले बेलन का व्यास, पहले बेलन का जो व्यास है वो आपके प्रश्न में दिया है, तो पहले बेलन का जो व्यास है वो 24 है। भैया जब व्यास आप बताओ 24 है तो भाई त्रिज्या तो आराम से आप जान रहे हो, व्यास का आधा होता है, 12 सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक। इसकी ऊंचाई, इसकी ऊंचाई जो है वो कितना है आपके पास 220 सेमी, 220 सेमी, ठीक। अब ऊंचाई जब 220 आखिर दिया ही है तो इस बेलन का आयतन निकाल लें, तो बेलन का आयतन का फार्मूला होता है, क्या होता है, pi r square h, pi r square h. Pi की वैल्यू रखना चाहो तो रख दो प्यारे बच्चों, अन्यथा हम बाद में रख लेंगे जब जोड़ने लगेंगे, तो पाई रहने दीजिए। आर, आर कितना है प्यारे बच्चों, या रख के देखें, चलिए पाई का मान रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बाईस बटे सात आर। आर कितना है प्यारे बच्चों, बारह, बारह गुणे बारह। ऊंचाई कितनी है भैया, दो सौ बीस, दो सौ बीस, ठीक। कुछ कैंसिल होंगे आपके पास, कुछ ऐसी चीजें जो आपके कैंसिल हो जाए, नहीं कैंसिल हो रहे, नहीं कैंसिल हो रहा प्यारे बच्चों, तो पाई रखे रहो, क्योंकि आप अभी यहाँ रख के हल करोगे थोड़ी सी आपके लिए हार्ड हो जाएगा। तो बारह गुणे बारह गुणे दो सौ बीस करेंगे प्यारे बच्चों, तो सबका गुणा करेंगे तो इकतीस छह सौ अस्सी आएगा, इकतीस छह सौ अस्सी पाई सेमी क्यूब। मतलब ये पहले बेलन का आयतन आया है, ये पहले बेलन का आया है। अब हम दूसरे बेलन का लिखेंगे, तो भाई दूसरे बेलन की त्रिज्या दी गई है, देखो प्रश्न में आपको दिखाई पड़ रहा है अभी तक, दूसरे बेलन की त्रिज्या जो है वो आठ सेंटीमीटर है। कितना है प्यारे बच्चों, आठ सेंटीमीटर। और ऊंचाई कितनी है, साठ, ऊंचाई कितनी है, साठ सेमी है। अब बताओ तो अब दूसरे बेलन का आयतन क्या होगा, तो भैया फार्मूला रखेंगे, लगाएंगे, तो दूसरे बेलन का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, रखो तो पाई कितना है, पाई नहीं रखेंगे, आर, आर है, आर कितना है आठ का स्क्वायर, एच कितना है साठ, एच कितना है प्यारे बच्चों साठ। तो गुणा करेंगे तो भाई सब गुणा उड़ा करके आएगा अड़तीस सौ चालीस, कितना आएगा अड़तीस सौ चालीस पाई सेमी क्यूब। ये दूसरे बेलन का आयतन आया है। मान लेते हैं पहले बेलन का आयतन we one है और दूसरे बेलन का आयतन क्या we to है, ठीक। अब कह रहा था पूरे संपूर्ण स्तंभ का आयतन, तो बिल्कुल हम निकाल देंगे प्यारे बच्चों पूरे संपूर्ण स्तंभ का आयतन ना, तो ये दोनों बेलन मिलके जो संपूर्ण स्तंभ बनाए हैं इसका आयतन, तो संपूर्ण स्तंभ का आयतन, संपूर्ण स्तंभ का आयतन क्या हो जाएगा, मान ले वी, क्या मान ले वी, तो वी जो होगा वो पहले बेलन और दूसरे बेलन के योग के बराबर होगा, we one plus क्या होगा we to. भाई we one की वैल्यू आपके पास है इकतीस छह सौ अस्सी, ठीक, और ये पाई है, यहाँ कितना है अड़तीस चालीस है, अड़तीस चालीस पाई। जोड़ दीजिए प्यारे बच्चों, इनको जोड़ते हैं, लास्ट में जीरो आएगा, आठ चार बारह हो जाएगा, छह ठीक, और आठ चार बारह हो गए, फिर छः आठ चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, तीन एक चार एक पाँच आ जाएगा, यहाँ तीन आ जाएगा, पैंतीस सौ बीस ये पाई सेमी क्यूब। पाई का मान हम रखें तो पैंतीस पाँच सौ बीस गुणे पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार, भैया गुणा कर दें तो टोटल आ जाएगा। तो चलिए इनका गुणा करते हैं, सबका जब आप गुणा करोगे ना तो ग्यारह ग्यारह पाँच सौ बत्तीस आठ सेमी क्यूब, मतलब इन दोनों का गुणा करेंगे तो इतना आएगा। और अभी प्रश्न में बोल रहा था कि एक सेमी क्यूब बराबर आठ ग्राम है, तो भैया एक सेमी इतना सेमी क्यूब है तो इसी में आठ का गुणा कर दें तो लोहे का द्रव्यमान, लोहे का द्रव्यमान जो स्तंभ बना था उसका द्रव्यमान कितना होगा, एक सौ ग्यारह पाँच सौ बत्तीस दशमलव आठ गुणे आठ। क्यों आठ? क्योंकि एक सेमी क्यूब बराबर आठ ग्राम दिया है। भैया इन दोनों का हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सौ बानवे दशमलव दो छः आएगा, आठ सौ बानवे दशमलव दो छः के जी आएगा। कैसे, ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, क्योंकि ये आपका ग्राम में है, ये किसका है आपका ग्राम में, तो अगर हम ग्राम है तो ग्राम में है तो प्यारे बच्चों के कि ग्राम में बदलेंगे तो यहाँ जहाँ जी है यही क्या कर देंगे, एक हजार से भाग दे देंगे, तो जो एक हजार से जैसे ही भाग देंगे तो किग्राम बदल जाएगा। अब टोटल को हल करेंगे प्यारे बच्चों, तो टोटल को हल करने के बाद आएगा आठ सौ बानवे दशमलव दो छह के जी। पूरे लोहे के स्तंभ का द्रव्यमान जो होगा वो आठ सौ बानवे दशमलव दो छह के जी हो जाएगा। इस बात को ध्यान से समझिए आप, बहुत ही बढ़िया सवाल है। ध्यान से क्या कर रहा था कि दो बेलन मिला के एक स्तंभ बनाया गया है, तो पूरे स्तंभ का आयतन ज्ञात करना था, तो पहले बेलन का आयतन और दूसरे बेलन के आयतन को निकाल कर प्लस कर दिए तो मुझे पूरे स्तंभ का आयतन मिल गया। अब एक सेमी क्यूब बराबर आठ ग्राम था, भाई मेरे पास आयतन तो इतना आया था, तो इसमें हम आठ का गुणा कर दिए, तो केजी में निकालना था तो ग्राम को हमने केजी में बदल दिया, एक हजार से डिवाइड कर दिए तो हमारे आंसर आ गए प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका छठा प्रश्न कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर सातवें की। प्यारे बच्चों स्क्रीन पे सातवां नंबर प्रश्न आपको दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कह रहा है कि एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर, ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है। ये कोई ठोस है, इस ठोस में प्यारे बच्चों ये कोई शंकु सम्मिलित है जिसकी ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है। ध्यान से देखना, जो जो आपको दिए गए हैं वो लिख लीजिएगा।
शंकु की ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है। शंकु की त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या भी आपको 60 सेंटीमीटर दिया है। ठीक, आगे ध्यान से देखिए, 60 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक अर्धगोला भी इसी में लगा हुआ है, मतलब अर्धगोले के भी त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है। अर्धगोले का त्रिज्या जो है वो 60 सेंटीमीटर है। आगे करा है, इस ठोस में पानी पूरा भरा हुआ है जो कि लंबवृत्ती बेलन के आकार का है, लंबवृत्ती बेलन के आकार का है। यह बेलन जो ये ठोस इसमें डाला गया बेलन में, यह जो ठोस है बेलन के तली को स्पर्श करता है। यदि बेलन की त्रिज्या 60 सेंटीमीटर हो, भाई बेलन की भी त्रिज्या जो है वो 60 सेंटीमीटर दे रहा है। बेलन की ऊंचाई 180 सेंटीमीटर है, बेलन की ऊंचाई 180 सेंटीमीटर है। चलो सारी डेटा हमने लिख लिया। तो बेलन में शेष पानी का आयतन बताना है। भैया बिल्कुल जबरदस्त और बढ़िया सवाल है, बहुत आसान भी है। सोचो बेलन में पूरा पानी भरा हुआ है, अब इसमें हम लोगों ने शंकु, एक शंकु और एक अर्धगोला का बना हुआ ठोस इसमें डाल दिए, तो कुछ पानी शंकु या अर्धगोले में आ जाएगा। तो मिला जुला के बताना है कि बेलन में कितना पानी आएगा। तो भैया बिल्कुल बहुत आसान सा प्रश्न, बहुत आला सवाल है। देखिए जबरदस्त, बेलन में शेष पानी का आयतन, हिंदी वाला भाग समझिएगा फिर आप आराम से हल कर लेंगे। शेष पानी का आयतन, ठीक, ध्यान से देखिए। तो जो बेलन में शेष पानी का आयतन होगा वो पूरे बेलन का आयतन होगा। सबसे पहली बात तो पूरे बेलन का आयतन होगा। बेलन के आयतन में से ही तो हम घटाएंगे आगे। बेलन के आयतन में से क्या क्या घटाएंगे भाई, शंकु और अर्धगोले, शंकु और अर्धगोले का आयतन, बस शंकु का आयतन और प्लस क्या हो जाएगा, अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन। चलिए रख देते हैं सारी फार्मूले। भाई बेलन का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच माइनस शंकु का आयतन का फार्मूला होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। अर्धगोले का होता है दो बटे तीन, अभी मैंने बताया था गोले का होता है चार बटे तीन, जब बटे कर देते हैं ऐसा होता है ना, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये गोले का होता है। पर जब एक बटे दो कर देंगे तो दो बटे तीन बचता है, हाँ तो दो बटे तीन पाई आर क्यूब. चलिए केवल वैल्यू रख देते हैं बस। अब देखिए पाई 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 और आर स्क्वायर आर स्क्वायर, या तो ऐसे आप हल कर लिए, बाईस बटे सात रखेंगे आर, आर किसकी आर भाई, बेलन का त्रिज्या, तो देखिए बेलन की त्रिज्या साठ है तो साठ गुणे साठ कर लेते हैं। एच ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई एक सौ अस्सी है, चलिए माइनस एक बटे तीन पाई का मान बाईस बटे सात आर, त्रिज्या सभी जगह साठ ही है तो साठ गुणे साठ इंटू एच ऊंचाई किसकी, शंकु की, तो भाई शंकु की ऊंचाई 120 है, दो बटे तीन पाई का मान बाईस बटे सात आर, आर कितना है प्यारे बच्चों किसके, अर्धगोले का, तो अर्धगोले की भी त्रिज्या वही है साठ, साठ का क्यूब। चलिए सबको केवल हल करना है, ध्यान से देखना, कुछ भी इधर कटने वाले तो है नहीं, तो भैया इससे अच्छा हम गुणा करके साथ, अगर प्यारे बच्चों थोड़ा सा मैंने आपको बोला था कि ध्यान से अगर देखिए तो ये जो बाईस बटे सात है, चलिए सबको गुणा करते हैं, हल करते हैं, आएगा थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं। साठ गुणे, जब इन सब का गुणा करोगे, इनका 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 इनका, इन सब का गुणा करोगे प्यारे बच्चों तो चौदह दो सौ छप्पन डबल जीरो आएगा, बटे सात आ जाएगा प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिए, अब हम इनको सात से डिवाइड करेंगे बाद में, अब इनका गुणा कर देते हैं, बाईस गुणे साठ गुणे साठ गुणे एक सौ बीस गुणा करेंगे तो पूरा आ जाएगा नब नौ सौ पचास चार दो तीन सात त्रिक इक्कीस बटे कितना आ जाएगा इक्कीस प्लस, अब इनका गुणा करते हैं, साठ का तीन बार गुणा करना है, सबका गुणा करेंगे, इन सबका गुणा कर देंगे प्यारे बच्चों तो नौ सौ पचास, ठीक नौ सौ पचास फिर आ जाएगा चार सौ, ठीक बटे कितना हो जाएगा सात त्रिक इक्कीस, ठीक। अब देखिए हर बराबर है तो अंश जुड़ जाएगा, ठीक, केवल आपको ध्यान देना है। तो ये चौदह दो सौ छप्पन तीन जीरो बटे कितना है सात माइनस जुड़ जाएगा, तो यहाँ देखिए यहाँ भी तीन जीरो आएगा, तो जोड़ेंगे हर बराबर है ना, तो एक दो तीन जीरो जोड़ दिए, चार चार कितने हो जाएंगे आठ, फिर ये जीरो पाँच पाँच दस नौ नौ अट्ठारह अठारह और अठारह एक उन्नीस, ठीक बटे कितना हो गया इक्कीस। अब सात से इनको डिवाइड कर दो, इक्कीस से इनको डिवाइड कर दो, आपके इनको डिवाइड करेंगे प्यारे बच्चों तो दो हजार छत्तीस पाँच सौ इकहत्तर दशमलव चार दो आएगा माइनस, इनको इक्कीस से डिवाइड, इनको जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा नौ सौ पाँच एक चार दो दशमलव आठ पाँच, ठीक। अब इनको घटा देते हैं बस, आपके आंसर आ जाएंगे। तो प्यारे बच्चों जब आप इन दोनों को घटाओगे तो आपका ये उत्तर आएगा ग्यारह सौ इकतीस चार दो।
आठ पांच दशमलव पांच सात सेमी क्यूब। इसको आप सरल तरीका ये कर सकते थे, अगर पाई की वैल्यू नहीं रखे होते तो हमको आसान होता हल करने में, और परंतु जब हम पाई की वैल्यू रख के हल करेंगे प्यारे बच्चों, इस प्रकार आपको हल करना पड़ेगा। ये रहा आपका सातवां प्रश्न, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बात करते हैं प्रश्न नंबर आठवें की। तो प्यारे बच्चों आठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या करा है, एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के आकार की गर्दन है। ध्यान से देखो, ये गोलाकार कोई कांच का बर्तन है जिसकी जो गर्दन है वो बेलन के आकार का है। ठीक, आगे करा, जिसकी लंबाई 8 सेंटीमीटर है, भाई बेलन की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है, बेलन का व्यास 2 सेंटीमीटर है। तो ये चीज लिख देते हैं, बेलन का व्यास 2 सेंटीमीटर। अब बताओ व्यास 2 है तो भाई त्रिज्या तो 1 हो ही जाएगी, त्रिज्या 1 सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक, और बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई, तो भाई बेलन की जो ऊंचाई होगी वो कितना होगा, 8 सेंटीमीटर ना। आगे क्या कर रहा है, गोलेकार भाग का व्यास, गोले का भाग, गोले का व्यास, गोले का जो व्यास है वो 8.5 सेंटीमीटर है, त्रिज्या कितनी हो जाएगी, 8.5/2 हो जाएगा। ठीक, आगे क्या करा, इसमें भरे जा सकने वाले पानी का मात्रा मापकर बच्चा, एक बच्चे ने ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन 345 सेमी क्यूब है। कि भाई एक बच्चे ने ज्ञात किया, एक बच्चे ने पानी भरकर ज्ञात किया कि इसकी जो आयतन है, इस बर्तन का जो आयतन है वो 345 सेमी क्यूब है ना। तो जांच कीजिए कि बच्चे का उत्तर सही है यह या नहीं, मानते हुए आप बताइए कि क्या बच्चे का उत्तर सही है, परंतु पाई की वैल्यू 3.14 रखने के लिए कह रहा है। ठीक, अगर 345 हमारा आता है तो बच्चा सही है, अन्यथा बच्चा गलत होगा। ठीक, ध्यान से, बिल्कुल आसान सा सवाल है। सोचिए क्या पूरे बर्तन का आयतन ना, तो पूरे बर्तन का आयतन हो जाएगा भाई बेलन का आयतन प्लस अर्ध गोले, गोले भाग का आयतन, बस। चलिए, बर्तन का आयतन, बर्तन का आयतन, तो बर्तन का आयतन क्या हो जाएगा भाई, गोले का आयतन, गोले का आयतन प्लस बेलन का आयतन, किसका आयतन, बेलन का आयतन। चलिए फार्मूला रखते हैं, ध्यान से देखिए। गोले का आयतन होता है 4/3 पाई आर क्यूब, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. 4/3 पाई का मान 3.14 रखना है, और आर गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या 8.5/2 है, तो 8.5/2 का क्यूब प्लस पाई, पाई का मान 3.14 आर, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या 1 है, 1 का स्क्वायर करेंगे इंटू एच, एच कितना है प्यारे बच्चों 8, ठीक। तो इन सबको हम क्या करेंगे, हल करेंगे। जब आप इन सबको हल करोगे प्यारे बच्चों, तो आइए थोड़ा सा अगर आप हल करना चाहो तो भी हल कर सकते हो। सबको जब हम हल करेंगे तो लगभग लगभग देखिए प्यारे बच्चों, जब इन सबको हल करेंगे, टोटल को हल करेंगे, या तो हल करके दिखाया जाए, चलिए हल कर लेते हैं। तो चार बटे तीन गुणे तीन दशमलव एक चार, ठीक, आठ दशमलव पांच का तीन बार गुणा करेंगे हम लोग। तीन बार जब आप गुणा करेंगे तो छह सौ चौदह दशमलव एक दो पांच आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, यहाँ आ जाएगा। इनका आठ का गुणा यहाँ कर दे तो आठ चौके बत्तीस, आठ एक के आठ, तीन ग्यारह, आठ तिरिक चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस दशमलव एक दो आ जाएगा, ठीक। चार एक के चार, चार दूनी क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक। अब आप क्या कीजिए, इनका इनसे गुणा करके दो तिहाई क्या हो जाएगा, छह, इनका इनसे गुणा कर देते बस, गुणे कितना हो जाएगा, तीन दशमलव एक चार। जब आप गुणा करेंगे तीन दशमलव एक चार का इनसे इनसा गुणा कर देंगे तो उन्नीस सौ अट्ठाईस दशमलव तीन पांच आएगा, ठीक, प्लस वहां पच्चीस दशमलव एक दो आया है। छह से इनको क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं बस, उन्नीस अट्ठाईस दशमलव तीन पांच भागे छः। जब छः से भाग दे देंगे तो यहाँ तीन सौ इक्कीस दशमलव तीन नौ आ जाएगा और प्लस पच्चीस दशमलव एक दो जोड़ देते हैं इसी में, प्लस पच्चीस दशमलव एक दो प्लस कर देंगे तो भाई तीन सौ छियालीस, तीन सौ छियालीस दशमलव पाँच एक आएगा, जो कि ये आएगा सेमी क्यूब। और बच्चे का जवाब क्या आया था, तीन सौ पैंतालीस सेमी क्यूब। आपका कितना आ रहा है, तीन सौ छियालीस सेमी क्यूब। अतः कह सकते हैं कि अतः बच्चे के द्वारा, बच्चे के द्वारा निकाला गया आयतन, निकाला गया आयतन, निकाला गया आयतन गलत है। क्या है प्यारे बच्चों, गलत है। इस प्रकार आपका जो ये लास्ट सवाल था वो कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा प्यारे बच्चों। उम्मीद करता हूंगा कि आपको प्रश्नावली 13.2 के सभी सवाल बिल्कुल आसान तरीके से समझा पाया हूंगा। प्यारे बच्चों, अगर कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए प्यार अपना बनाए रखिए प्यारे बच्चों। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।